चलिए भाई, गुड इवनिंग एवरीवन, सभी बच्चों को शुभ संध्या। देखते हैं आज कितने बच्चे जुड़ते हैं। बहुत समय से रिक्वेस्ट कर रहे हो कि सर लाइव लीजिए, लाइव लीजिए, लाइव लीजिए, तो सोचा कि आज बच्चों के साथ एक बार बात करते हैं, बच्चों को कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिखाते हैं, समझाते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में आपको पता है कि मैं कौन से चैप्टर से क्वेश्चंस ले रहा हूं। चलिए भाई जल्दी से आ जाओ सारे के सारे, महाबली, सारथी, बाहुबली, जो भी हो भाई, आ जाओ भाई, आ जाओ सभी आ जाओ। और आते ही क्या काम होता है बेटा, वीडियो को लाइक और शेयर करना। <clears throat> चलिए, क्या बात है, कितने बच्चे आ गए भाई? Hello sir, hello, good evening. चलिए, साउंड आ रहा है क्या एकदम सही से? कोई साउंड में प्रॉब्लम हो या फिर वीडियो की क्वालिटी में प्रॉब्लम हो तो बता दो भाई जल्दी से, है ना, क्योंकि क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करने का है, ठीक है। आ जाओ भाई, आ जाओ सभी महाबली, महाबली, बाहुबली, मारुति, क्या बात है। Good evening sir, good evening भाई, गुड इवनिंग, है ना। रोहित शर्मा, चलिए सभी अपने अपने नाम बताओ भाई, जल्दी से कमेंट सेक्शन में नाम बताओ। तीस अप्रैल को एग्जाम है ना बेटा, आपका एग्जाम कब है? तीस अप्रैल को भाई। 2022 का एग्जाम तो 30 अप्रैल को है, इसके बाद 2023 है, 24 है, 25 है भाई, बहुत साल पड़े अभी तक तो, है ना। चलिए भाई आ जाओ भाई, आ जाओ। Good evening sir, good good. चलिए, ये चीज बहुत अच्छी है कि आप जब भी वीडियो स्टार्ट करो तो ये पूछो कि सर आपकी हेल्थ कैसी है, आप कैसे हो। मैं भी ऐसे पूछूंगा बच्चों, आपकी हेल्थ कैसी है, जल्दी से बताओ आपका नाम क्या है, आपकी हेल्थ कैसी है, हेल्थ ओके है ना? क्योंकि देखिए एग्जाम के अंदर है ना हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, आपको पता है एग्जाम के अंदर हेल्थ जो होती है ना वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। चलिए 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 sir, please take my name. देखिए सबका नाम लेंगे यार, आपको पता है All Rounder BSS की इतनी बड़ी फैमिली है, इतनी बड़ी फैमिली में किस किस का नाम लूंगा मैं, लेकिन आप सब All Rounder BSS है, आप खुद के अंदर एक All Rounder है, ठीक है भाई। चलिए आगे भाई, आगे सभी बच्चे आगे। चलिए आज मैं है ना आपको कुछ करीब 60 से ज्यादा कुछ क्वेश्चंस है, 60 से ज्यादा होंगे शायद मेरे ख्याल से, वो क्वेश्चंस बताने वाला हूं। उनका सॉल्यूशन भी मैं आपको बताऊंगा, हल करके मैं आपको बताऊंगा। एंड नवोदय के एग्जाम में ये जो चैप्टर है, वैसे आपको पता चल चुका होगा कौन सा चैप्टर है, और आपको अगर पता नहीं है तो आपको पता चल जाएगा, जैसे जैसे मैं क्वेश्चंस बताऊंगा आपको पता चल जाएगा कि भाई मैं कौन सा चैप्टर बताने वाला हूं, ठीक है भाई। चलिए चलिए आ जाओ। उज्जवल नाम है, चलिए सभी ने अपना अपना नाम बता दिया है, सभी की हेल्थ बहुत अच्छी है भाई। चलिए हम यही दुआ करते हैं, यही हमारा आशीर्वाद है आपके साथ कि आपकी हेल्थ हमेशा बेहतर रहे, आप खुश रहो एंड जिंदगी में हर मुकाम आप हासिल करो। चलिए भाई चलिए, देखिए, आप अगर Navodaya Vidyalaya entrance exam की घर बैठे प्रिपरेशन करना चाहते हैं, हमारा एक एंड्रॉइड एप्लीकेशन है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाकर सर्च कीजिएगा All Rounder-BSS. इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके आप घर बैठे नवोदय की प्रैक्टिस या फिर प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। इसी के साथ एक हमारा जैसे कि एक रिक्वेस्ट है आपसे कि इस यूट्यूब चैनल को जरूर <coughs> सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद <coughs> पास में बेल आइकन के ऊपर ऑल जरूर प्रेस कीजिएगा। वीडियो को अभी लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। एंड एक फाइनल रिक्वेस्ट कि वीडियो को लास्ट तक हमेशा देखा करो, चाहे जो भी हमारा वीडियो है एक बार उसको लास्ट तक जरूर देखना, बहुत ज्यादा हेल्पफुल वीडियोज होते हैं। ठीक है भाई, चलिए तो स्टार्ट करें। देखिए, पूरे 66 क्वेश्चंस में से करीब 20 क्वेश्चन या फिर 10 क्वेश्चन तो कम से कम मानो मैं आपके लिए होमवर्क में दूंगा, यानी कि मैं उसका उत्तर आपको बताना है। ठीक है भाई, और उसके उसको छोड़कर जिस किसी क्वेश्चन का उत्तर आपको आ रहा है वो आप बता देना। ठीक है भाई, चलिए तो चैप्टर का नाम आप बता दो। सबसे पहला आज का हमारा प्रश्न, देखिए बच्चों क्या कहता है। सबसे पहला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन 21 के बराबर नहीं है। आपको पता है कि जब 2020 का नवोदय का एग्जाम हुआ था उसके अंदर इसी प्रकार का एक क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन इसके बराबर नहीं है, उसके बराबर नहीं है, या इसके बराबर है, इसके बराबर है। ठीक है, तो इसी प्रकार से एक क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन 21 के बराबर नहीं है, which one of the following is not equal to 21। चलिए बेटा जल्दी से कमेंट सेक्शन में अपना उत्तर बता दो, मैं वेट कर रहा हूं आपके उत्तर का, आपके आंसर का। अभी तक 400 लोग देख रहे हैं भाई, मुझे 400 नहीं, मुझे करीब यहां पर 2000 से ज्यादा लोग चाहिए। जल्दी से आ जाओ भाई, सारे बच्चे आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, सबको बुला लो भाई, आपके जो भी भाई बंधु है सबको, जिस किसी को बुलाना है बुला लो भाई। चलिए इसको सॉल्व करते हैं ना, ये आपका होमवर्क नहीं है वैसे, मैं इसको सॉल्व करता हूं। देखिए होता क्या है, निम्नलिखित में से कौन 21 के बराबर नहीं है। अगर मैं इसकी बात करूं तो 17 के अंदर मुझे क्या जोड़ना है बेटा, 4 जोड़ना है, क्योंकि 9 में से 5 गया 4 हो गया, 17 और 4 कितना होता है, 21 होता है, 17 और 4 21 हो गया। यहां पर मैं अगर बात करता हूं तो 14 में से 8 गया, पीछे बच गया 6, 6 और 15 हो गया 21, ये भी 21 के बराबर है, ये की, ये भी 21 के बराबर है। यहां पर ये 7 हो गया और यहां पर ये हो गया बेटा देखिए <clears throat> 14, तो ये भी 21 के बराबर हो गया। तो फाइनली अपना डी उत्तर है, भले आप चेक करना चाहो तो चेक कर लो भाई, 14 में से 8 गया, पीछे बचा 6, एंड 9 में से 6 गया, पीछे बचा 3, 9 उत्तर आता है। लेकिन मुझे पूछ रहा है कौन 21 के बराबर नहीं है, तो भाई साहब ये 21 के बराबर नहीं है, तो डी अपना एकदम सही उत्तर है। बहुत सारे बच्चों का यही उत्तर आ रहा है भाई साहब, एकदम सही उत्तर है आपका बेटा, बहुत ही बढ़िया।
चलिए और आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए दूसरा आज का हमारा प्रश्न, इसका उत्तर बताइए, निम्नलिखित में से कौन 12 के बराबर नहीं है? Which one of the following is not equal to the number 12? चलिए बेटा जल्दी बताइए। इसके बाद आपको मिलने वाला है होमवर्क। देखिए आपको अपना स्कोर भी मुझे बताना है, आपको अपना स्कोर मुझे बताना है, ठीक है, कि आपको कुल मिलाकर कितने मार्क्स आ रहे हैं, क्योंकि नवोदय का एग्जाम तो भाई बेटा बहुत पास आ गया है ना, है ना भाई, बहुत पास आ गया। अब तो आप अगर वीडियो छोड़ के जाते हो या ऐसा कुछ भी करते हो तो आपको बहुत बड़ा लॉस है वो तो, है ना। चलिए वीडियो कैसा लगा वो भी बताना है ना बेटा। वैसे तो मुझे पता है कि आप अपने गुरुजी को बहुत प्यार करते हैं, उनके पढ़ाने के अंदाज को बहुत प्यार करते हैं, लेकिन फिर भी वीडियो बताना मुझे कैसा लगा आपको। चलिए कौन कौन बेटा उत्तर दे रहा है भाई? कुछ ए बता रहे हैं, कुछ सी बता रहे हैं। सर मेरा नाम लीजिए, आयुष पाल, आयुष पाल है, कुंदन कुमार है, बालाजी है, जानवी सेन है, मोनू सिंह है, सरोज नरखड़े है एंड कुंदन कुमार, चलो ठीक है हो गया। करण ब्यूहत है, लोकेश साहू है, मंजू नड्डा है, कर्मिणी निर्मकालार, पता नाम क्योंकि मैं तो राजस्थान का रहने वाला हूं तो मुझे राजस्थान के जो नाम होते हैं लोगों के वो थोड़े याद रहते हैं, मतलब बोल भी पाता हूं, वरना थोड़ा दिक्कत रहता है। ठीक है भाई। Which one of the following is not equal to the equal, uh, not equal to number 12? ठीक है, 12 के बराबर कौन नहीं है। अगर देखिए यहां पर मैं 9 और 8 को जोड़ता हूं तो 17 ये हो गया, 17 में से मुझे माइनस कितना करना है, 5, मतलब कि 12 आ गया। तो भाई साहब ये तो 12 के बराबर है। चलिए इसकी बात करते हैं, ये हो गया 7, ये हो गया 5, 7 5 कितना होता है भाई, 12 होता है। चलिए इसकी बात कर देते हैं, 10 और 2 12, ये भी 12 हो गया। इसकी बात करते हैं, 4, 4 में अपने को जोड़ना है 7, 11 हो गया, है ना। तो भाई बाकी सारे 12 है, ये 11 है, इस कारण से डी अपना उत्तर है भाई। पहले का भी डी था, सेकंड का भी डी है। किस किस का सही उत्तर आया भाई? डी किस किस का आ गया? चलिए चलिए चलिए, ये हो गया आज का आपका होमवर्क, जिसके लिए मैं आपको एक मिनट का समय देता हूं। जल्दी से बता दो बेटा, जल्दी से बता दो, फिर मैं सॉल्यूशन तो बताऊंगा, सॉल्यूशन मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। जो जो क्वेश्चंस मैंने होमवर्क के लिए लिखे हैं ना एच डब्ल्यू, उनका उत्तर मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, इनका उत्तर मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, ठीक है। तो इसका भी उत्तर मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, जल्दी से इसको सॉल्व कर दीजिए और अपना उत्तर बता दीजिए जल्दी बेटा। चलिए चलिए चलिए, विभाजन के एक प्रश्न में यदि भाजक, भागफल और शेषफल 47, 12 और 29 है तो भाज्य ज्ञात कीजिए। In a division if divisors, quotients and remainders are 47, 12 and 29 respectively, find the divisor. बेटा जल्दी बताओ भाई।
बेटा जल्दी बताओ भाई, इतना समय नहीं रहेगा ना एग्जाम में रहेगा ना कहीं और रहेगा, ठीक है भाई। चलिए इसका उत्तर बताना मुझे। अभी हम बात करते हैं चौथे प्रश्न के बारे में, जो कि मैं अभी सॉल्व करके आपको बताऊंगा। दो संख्याओं का गुणनफल 3125 है, यदि एक संख्या दूसरी की 5 गुनी है तो बड़ी वाली संख्या क्या है? चलिए बेटा क्या बात है। The product of two numbers is 3125, if one number is 5 times the other then the larger number is. बड़े वाली संख्या क्या होगी बेटा, जल्दी से बता दो भाई, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ भाई। अभी मतलब किस चीज का वेट कर रहे हैं आप लोग हैं? चलिए एक, एक ना मैं आपको प्रश्न पूछता हूं, है ना, आपको बीएस सोलंकी सर के पढ़ाने का अंदाज कैसा लगता है? अब ये मत पूछना कि बीएस सोलंकी सर कौन है, है ना, ये मत पूछ लेना कि सर ये बीएस सोलंकी सर कौन है, वरना बहुत बड़ी बेइज्जती हो जाएगी मेरी, है ना। चलिए बच्चे यही बोलेंगे सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, कोई बात नहीं। The product of two numbers is this, this, this. If one number is uh, five times the other. देखिए एक संख्या को आप x मान लीजिए, दूसरी संख्या 5x है, ठीक है। अब इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो कितना है, ये है। चलिए भाई, सो x into five x जो है वो अपने को दिया गया है 3125, ठीक है भाई। तो 5x square is equal to three one two five, ठीक है। अब x square is equal to क्या आ गया, 3125 अपॉन में 5। अब 5 का भाग दे दो तो क्या आएगा, छह बार गया, ठीक है, पांच दूने दस और पांच पच्चीस, छह सौ पच्चीस आएगा। अब 625 का अंडर रूट निकाल लो, स्क्वायर रूट निकाल लो, क्योंकि x स्क्वायर बराबर 625 है, ठीक है। तो x बराबर क्या आएगा, 625 का अंडर रूट आएगा, वर्गमूल आएगा, तो क्या आएगा भाई, क्या आता है, 25 आता है ना, 25 है ना। तो ये पूछ क्या रहा है, लार्जर नंबर कौन सा है, लार्जर नंबर, ठीक है भाई। तो देखिए ये जो x है ये स्मॉलेस्ट नंबर है, 25 जो है ये स्मॉलेस्ट नंबर है, लेकिन मुझे लार्जर चाहिए तो 25 इंटू में 5 करना पड़ेगा, 25 पंजे 125, जो कि सी अपना उत्तर होगा बेटा। बहुत सारे बच्चे जल्दबाजी में ए उत्तर कर लेते हैं, मुझे पता है, बहुत सारे बच्चे अभी उत्तर बता भी दिए होंगे कि सर ए होगा, लेकिन ए नहीं होगा, ठीक है भाई। चलिए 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 आ जाओ भाई, आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पांचवा पांचवा प्रश्न है आज का, जल्दी से बेटा उत्तर बता दो। दो संख्याओं का गुणनफल चौदह सौ बावन है, यदि एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है तो छोटी संख्या क्या होगी? The product of two numbers is fourteen fifty two, if one number is thrice of the another then the smaller number is. चलिए बेटा जल्दी बताओ भाई, आ जाओ आ जाओ आ जाओ बेटा, आ जाओ, जल्दी बता दो। ओहो, लैपटॉप का चार्जर भी निकला हुआ है ना भाई। चलिए गुरुजी चार्जर लगाते हैं, तब तक आप उत्तर लगा लो, ठीक है भाई। उत्तर बता दो भाई जल्दी से, लाइक कर दो सब लोग। हाँ भाई ये बहुत ही अच्छा है सर, आप बहुत jnv टॉपर भाई बड़ा ही गलत बात लिख रहे हैं भाई। मेरी बारह मई को शादी होने वाली है, सो आप अगर बधाई देना चाहते हैं दे सकते हैं, मुझे कोई मना नहीं है इस चीज का। वैसे मैं जोक कर रहा हूँ, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ कि आप बधाई दे सकते हैं, लेकिन ये बात सही है कि मेरी बारह मई को शादी है, ठीक है, बारह मई को। कौन सी मई है? बारह मई दो हजार बाईस को, ठीक है। आप सभी बच्चे वहां आ सकते हैं, ठीक है, आपका हार्दिक स्वागत है, ठीक है। बारह मई को अपनी शादी है अपनी, चलो भाई कोई बात नहीं, अभी बहुत ज्यादा बड़ी बात हो जाएगी फिर। ये दो संख्याओं का गुणनफल चौदह सौ बावन है, यदि एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है तो छोटी संख्या क्या होगी? देखिए दो संख्याओं का ये देखिए गुणनफल है, एक संख्या दूसरे की तीन गुनी है, एक एक्स होगी दूसरी होगी तीन एक्स। अच्छा इससे पहले क्या था, पांच गुनी था ना, ठीक है पांच गुनी था, ठीक है, ये हो गया। अब इनका जो मल्टीप्लीकेशन है वो अपने को दिया गया है थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है, एंड यहां पर आएगा अपना चौदह सौ बावन। चलिए तो x square is equal to चौदह सौ बावन का बट्टा में देंगे तीन अपन लोग, ठीक है, तो चार बार जाएगा, चार तिया बारह एंड दो मतलब कि आठ, आठ तिया चौबीस आएगा एंड तीन चौक बारह, सो चार सौ चौरासी का अंडर रूट निकाल लीजिए भाई साहब। चार सौ चौरासी का अंडर रूट जो होता है वो क्या होता है, आठ आठ चौसठ होता है ना, अठारह हो सकता है शायद, देखिए एक बार <coughs> अठारह नहीं होगा फिर यहाँ पर बारह का तो नहीं होगा, बाईस का, बाईस का देख लीजिए एक बार, बाईस इंटू बाईस क्या होगा, दो दूने चार, दो दूने चार प्लस चार चार, चार आठ चार, ठीक है बाईस होगा भाई। ए अपना एकदम सही उत्तर है बेटा, ए एकदम सही उत्तर है। कॉन्ग्रेचुलेशन सर बेटा, thank you very much, thank you very much मुझे बधाई देने के लिए, है ना, मुझे बधाई देने के लिए थैंक यू. बधाई सर, मैं आऊंगा। चलिए भाई बेटा आना, जरूर आना, शादी मुबारक हो। थैंक यू बेटा, थैंक यू वेरी मच. इसीलिए आपके गुरुजी अभी देखिए, अभी आपको पता है कि मेरी शादी है, है ना, तो मुझे उसके लिए बहुत सारे काम करने पड़ेंगे, सफाई वगैरह है, कलरिंग वलरिंग है, मेंटेनेंस का काम होता है, घोड़ी वोड़ी बुक करनी है, है ना भाई, तो बहुत सारा काम भी है, लेकिन फिर भी आपके गुरुजी आपके लिए काम कर रहे हैं, मैं मैं इससे ज्यादा क्या कर सकता हूं, लेकिन आपसे सिर्फ एक चीज मांगता हूं कि भाई साहब लाइक कर दो, शेयर कर दो। गुरुजी देखिए, गुरुजी क्या चाहते हैं पता है कि अगर आप लाइक करोगे, शेयर करोगे तो ये वीडियो और भी आपके जो भाई बहन है, भाई बंधु है, जो फ्यूचर में पढ़ना चाहेंगे उनके पास ये वीडियो पहुंचेगा। अगर उनके पास पहुंचेगा तो वो भी हमारे से ज्वाइन करेंगे, All rounder BSS की ग्रोथ होगी, ग्रोथ होगी तो फैसिलिटीज बढ़ेगी, है ना भाई। तो वही हम लोग चाहते हैं ना भाई। तो गुरुजी की आपको बस एक ही हेल्प करनी है कि भाई अभी की अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए भाई साहब, वीडियो को लाइक तो करना बिल्कुल मत भूलिए, जल्दी से बेटा जल्दी लाइक कर दीजिए, वीडियो को लास्ट तक देखना। चलिए भाई बात करते हैं छठे प्रश्न के बारे में, सिक्स नंबर क्वेश्चन के बारे में। जब किसी संख्या में थर्टीन से गुणा किया जाए तो उनका जो गुणनफल है उसमें केवल पांच आए, तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी? चलिए बेटा, when a number is multiplied by 13, what will be the smallest number and entirely uh, five comes in their product? चलिए बेटा जल्दी बताओ। ये क्वेश्चन आपने किसी न किसी किताब में भी देखा होगा बेटा। अरे यार ये बच्चा कौन है यार, इसको पता नहीं मेरा नंबर कहां से मिल गया, बार बार कॉल पे कॉल किया जा रहा है। अरे भाई ये समझा करो, मैं अभी पढ़ा रहा हूं, है ना, मैं अभी पढ़ा रहा हूं, बच्चे मेरे सामने हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो ये फालतू की कॉलबाजी मत करो भी। हाँ जी भाई, क्या होगा इसका उत्तर? जब किसी संख्या में तेरह से गुणा किया जाए तो उनका जो गुणनफल है उसमें केवल पांच आए, तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी? मतलब कि एक ऐसी संख्या आएगी जिसके सारे अंक पांच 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 है। मेरा कहने का मतलब कि ये क्या कह रहा है कि जो थर्टीन है ना, थर्टीन, इसको ऐसी संख्या से गुणा कीजिए, इसको ऐसी संख्या से गुणा कीजिए, आ, आ, केवल पांच आए, ठीक है, ऐसी संख्या से गुणा कीजिए कि जो उत्तर आएगा, जो गुणनफल आएगा वो five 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 कुछ इस प्रकार से, मतलब जितने भी उस संख्या के अंदर अंक होंगे वो सारे के सारे पांच होंगे। तो बताइए वो संख्या क्या होगी, यानी कि इस x का वैल्यू क्या होगा, इस थर्टीन को किसके साथ गुणा किया जाए, किसके साथ मल्टीप्लाई किया जाए कि हमें five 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 सारे के सारे फाइव फाइव मिल जाए। अब आप लोग क्या कर सकते हैं कि इसके लिए एक चीज कर सकते हैं कि थर्टीन को हर किसी से मल्टीप्लाई करके चेक कर लो कि क्या भाई फाइव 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 आ रहा है कि नहीं आ रहा है। दूसरा एक प्रोसेस क्या कहता है, दूसरा प्रोसेस ये कहता है कि आ, जैसे मैं आपको दिखाता हूं यहां पर, इसके अंदर 42 है जैसे, ठीक है, 42 जब किसी संख्या में तेरह से गुणा किया जाए तो उनका पांच आ जाए तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी। अरे इस क्वेश्चन में आपको गलती नहीं लग रही है क्या कहीं कि भाई सर गुरुजी गलती है क्वेश्चन के अंदर कहीं, है ना? तो ये जिस किसी ने क्वेश्चन बनाया है या तो उसने गलती है या फिर बच्चे मुझे बता देंगे। अरेंज मैरिज है या लव मैरिज है? अरे भाई लव मैरिज के कहाँ पड़े अपने पाले, अपन कौन से इतने हाई लेवल के आदमी है। वाइफ का नाम जयश्री सोलंकी है। हाँ सोलंकी तो वो शादी के बाद होगी, अभी वो जयश्री है, ठीक है भाई।
सर आपको बधाई हो, थैंक यू बेटा, थैंक यू वेरी मच बेटा। अभी देखिए बधाइयां बाद में दे देना, अभी <laughs> क्वेश्चन सॉल्व कर लो, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपका आपका जो ये एग्जाम होगा इसके बाद मैं आपको हार्दिक बधाई दूं, आपके आसपास के लोग आपको हार्दिक बधाई दे कि बेटा बहुत बहुत आपको हार्दिक बधाई कि आपका नवोदय विद्यालय में सिलेक्शन हो गया। वरना आज अगर आप मेरे को ही बधाइयां देते चले गए तो आ, आपको कौन बधाई देगा फिर, है ना भाई। चलिए बाद में देना है ना, वीडियो के लास्ट में देना। चलिए ये क्वेश्चन जो है ये थोड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, इसको थोड़ा सा अभी छोड़ दीजिए, और जिस किसी सॉल्व हो रहा है या जिस किसी बच्चे को समझ में आ रहा है तो भाई साहब देख लेना, क्योंकि मेरे पास इतना समय नहीं था कि मैं सारे क्वेश्चंस को वेरीफाई करूं। मैंने आपको बता ही दिया कि भाई शादी के कारण बहुत ज्यादा बिजी हूं अभी मैं, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। पंद्रह हजार नौ सौ अड़सठ को एक निश्चित संख्या से विभाजित करने पर भागफल 89 और शेषफल 37 है, तो भाजक ज्ञात कीजिए। On dividing fifteen nine sixty eight by a certain number, the quotient is 89 and the remainder is 37, then find the divisor. बेटा आपको पता है कि ये क्वेश्चंस किस प्रकार से सॉल्व होते हैं, क्योंकि मैं सबसे पहले आपको ये बताना चाहता हूं कि आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि भागफल क्या होता है, शेषफल क्या होता है, भाजक क्या होता है और भाज्य क्या होता है, ठीक है। भाज्य, भागफल, शेषफल। चलिए मुझे बताइए, मैं आपसे एक <clears throat> प्रश्न पूछता हूं कि मैंने 25 के अंदर 2 का भाग दिया, ठीक है। अब जब मैंने 2 का भाग दिया तो मेरे पास करीब 12 बार भाग जाएगा, 24 आ गया एंड पीछे एक बच गया। चलिए अब बेटा बताइए कि आपको यहाँ पर कितनी संख्या दिख रही है। एक तो ये वाली संख्या, एक ये वाली संख्या, एक ये वाली संख्या और एक आप इसको मान लीजिए। ये सबको छोड़ दीजिए, ये जो बीच वाला है इसको छोड़ दीजिए। अब बताइए इस एक को मैं क्या बोलूंगा, दो को मैं क्या बोलूंगा, 12 को मैं क्या बोलूंगा और 25 को मैं क्या बोलूंगा। बहुत सारे बच्चों को मुझे पता है ये चीज, ये भी चीज मालूम नहीं है, मुझे पता है, मैं जानता हूं। मैक्सिमम स्टूडेंट यहां पर ऐसे होंगे जिनको ये भी पता नहीं है कि इसमें 2 को क्या बोलेंगे, 1 को क्या बोलेंगे, 12 को क्या बोलेंगे, 25 को क्या बोलेंगे। देखिए मैं आपको समझाता हूं, याद रख लेना भाई, ठीक है। ये जो 2 है जिससे हम लोग भाग दे रहे हैं, जिससे हम लोग भाग दे रहे हैं, इसको भाजक कहा जाता है। क्या कहते हैं बेटा? इसको भाजक कहा जाता है, ठीक है, या फिर डिवाइजर कहा जाता है, डिवाइजर, ठीक है। एंड ये जो आपके सामने यहां पर 25 लिखा है, इसको कहा जाता है भाज्य। क्या कहते हैं बेटा इसको? भाज्य, डिविडेंड, है ना। चलिए ये जो 12 है ना, इसको कहा जाता है भागफल। क्या कहा जाता है? भागफल, क्वोशेंट जिसको हम लोग बोलते हैं। ये जो एक है ना, इसको कहा जाता है शेषफल। क्या कहते हैं बेटा? शेषफल, जिसको हम लोग रिमाइंडर बोलते हैं, रिमाइंडर जो हम बोलते हैं वो होता है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है जिससे आपके बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। अगर आपको एग्जाम में यही मालूम नहीं है कि आखिर जो क्वेश्चन है वो पूछ क्या रहा है। अब देखिए यहां पर ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि डिवाइजर क्या होगा, मतलब कि भाजक क्या होगा। अब बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं है कि ये मतलब भाजक है क्या, आखिर डिवाइजर है क्या, ठीक है। तो अब वहां पर तो फंस गए हम लोग।
मतलब कि जोड़ बाकी गुणा भाग सबको आ रहा है लेकिन फिर भी फंस गए, तो ऐसी गलती तो नहीं करनी है ना। इस कारण से ये चीज आप सबसे पहले याद कर लो। स्क्रीनशॉट आपको अगर लेना है तो वीडियो को थोड़ा पीछे लेकर के स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। अभी देखिए ये क्या पूछ रहा है कि पंद्रह हजार नौ सौ अड़सठ को एक निश्चित संख्या से विभाजित करने पर, अब निश्चित संख्या कौन सी है मुझे नहीं पता, मैंने एक्स मान लिया। अब मैं इसके अंदर भाग दे रहा हूं पंद्रह हजार नौ सौ अड़सठ के अंदर, ठीक है, इसके अंदर भाग दिया तो मुझे भागफल मिल गया 89, भागफल मिल गया 89 और शेषफल यानी कि कट कटा के शेषफल मिल गया सैंतीस। अब ये पूछ रहा है कि भाजक मतलब कि ये जो है संख्या ये क्या है, ये अपने से पूछी गई है। देखिए इसके अंदर एक है ना, इसका एक फॉर्मूला होता है, आपको शायद पता होगा कि जो भाज्य होता है ना बेटा, भाज्य डिविडेंड, वो किसके बराबर होता है बेटा, वो होता है बेटा भागफल, भागफल मतलब कि क्वोशेंट और डिवाइजर मतलब कि भाजक, भाजक इन दोनों का, हाँ हाँ नहीं नहीं नहीं, इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा एंड इसके साथ हमें शेषफल को जोड़ना होता है। शेषफल को हमें क्या करना होता है, जोड़ना होता है। चलिए अब देखिए भाज्य हमारे पास कितना है, पंद्रह हजार नौ सौ अड़सठ, पंद्रह हजार नौ सौ अड़सठ एंड बराबर में मैं लिखूंगा भागफल, भागफल है मेरे पास 89, मल्टीप्लाई में मैं लिखता हूं भाजक, भाजक मुझे पता ही नहीं भाई साहब, और शेषफल है मेरे पास सैंतीस का। चलिए अगर इतना समझ में आ गया आपको फिर तो भाई साहब कुछ नहीं है गुरुजी, ये तो बहुत ही आसान आपने बना लिया, अब तो कुछ नहीं, सिंपल सा सॉल्यूशन है। अब पंद्रह हजार नौ सौ अड़सठ में से सैंतीस को माइनस कर दीजिए तो, तो सामने क्या बच गया मेरे पास, 89 इंटू में एक्स, ठीक है। अब इसमें से मैं माइनस करता हूं तो क्या बचेगा, 61 एंड थर्टी वन, ठीक है। सो पंद्रह थर्टी वन बचेगा, ठीक है, थर्टी वन ही बच गया, इक्वल में आ गया 89 इंटू में एक्स। अब ऐसा मुझे एक्स का वैल्यू निकालना है तो एक्स बराबर क्या आएगा, पंद्रह हजार, पंद्रह हजार नौ सौ इकतीस बट्टा में 89। अब आप इसका सोल्यूशन निकाल लीजिए, आपको आपका उत्तर मिलेगा, ठीक है बेटा। तो आपकी आप, आपको पता है कि इतना समय हमारे पास है ही नहीं कि हम हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको बताएं, लेकिन मेथड मैंने आपको बता दी। अब ऐसा आप भी निकाल लेना, पंद्रह हजार नौ सौ इकतीस के अंदर 89 का भाग ही तो देना है। चलिए मैं ना एक भाग देकर के आपको फिर भी दिखा देता हूं कि इसका उत्तर क्या होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे फिर बोलते हैं सर उत्तर तो आप, आपने बताया ही नहीं, ठीक है भाई। तो 179 अपना उत्तर होगा, बी अपना एकदम एग्जैक्टली उत्तर हो जाएगा। चलिए भाई चलिए, अरे बधाई देते रहना बेटा, बधाई देते रहना, बाद में भी बधाइयां दी जा सकती हैं। चलिए आज तो भाई एक हजार, एक हजार, एक हजार, एक हजार लोग हो सकते थे, लेकिन पता नहीं कुछ बच्चे प्यार ही नहीं करते गुरुजी से, हैं जी भाई। चलिए आठवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं। विभाजन के एक प्रश्न में यदि भाजक, भाजी और शेषफल इकसठ, नौ सौ चालीस और पच्चीस है तो भागफल ज्ञात कीजिए। चलिए वो का वो क्वेश्चन है, वैसा वैसा क्वेश्चन है, ये मैं आपको होमवर्क में देता हूं जल्दी से बेटा, एक मिनट का समय है आपके पास। होमवर्क में मैंने आपको क्वेश्चन दे दिया, इसका उत्तर मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, जब सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। चलिए भाई चलिए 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 चलिए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सभी बच्चे आ जाओ यार, ऐसा मत करो, सभी बच्चे आ जाइए।
क्या हम लोग एक हजार से बाहर जा सकते हैं आज? थोड़ा सा वेट कर लीजिए, मुझे पता है अभी बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं है कि ये लाइव चल रहा है, तो वो बच्चे आएंगे तो एक हजार से पार तो हो ही जाएंगे। एंड लाइक अभी तक आपने नहीं किया है तो भाई साहब जरूर कर लेना। चलिए इसका उत्तर भी आपको बताना है। मैंने आपको बता दिया है कि जो भाज्य होता है ना, भाज्य वो वो होता है बराबर भाजक गुणा में भागफल एंड सबके साथ में हमें जोड़ना है शेषफल, ठीक है। अब इस फॉर्मूले का हमें यूज करना है, dividend is equal to divisor multiply में क्वोशेंट एंड इस सबके साथ हमें जोड़ना है रिमाइंडर, ठीक है। तो अपने को अपना उत्तर मिल जाएगा, ठीक है भाई। चलिए बात करते हैं आज के हमारे नौवें प्रश्न के बारे में, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में। संख्या five three four six seven seven को सत्रह से विभक्त करने का मतलब, देखिए विभक्त का मतलब क्या होता है, विभाजित करना। सत्रह से विभाजित करने पर भाजक और शेषफल में क्या अंतर रहेगा? अरे बेटा क्या बात है, मतलब कि ये आपसे आपको चूस के खाने वाली बात है, है ना, क्योंकि वो क्या बोल रहा है कि भाग दो पहले, फिर उसका भाग मतलब भाजक निकालो, शेषफल निकालो, एंड then आपको क्या निकालना भाई, देन आपको निकालना है उसके बीच का अंतर। चलिए बेटा बहुत ही आसान प्रश्न है। भाजक तो भाई साहब ये खुद हो गया, भाजक तो सत्रह खुद हो गया, ठीक है भाई। भाजक जो है ना यहाँ पर भाजक वो सत्रह खुद हो गया। अब मुझे निकालना है सिर्फ शेषफल, मुझे क्या निकालना है, शेषफल निकालना है। चलिए एक दो तीन चार पांच छह तिरपन, पांच लाख चौंतीस हजार, ठीक है। अब इसके पीछे जीरो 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 लगा लो, पांच लाख है ना। चलिए सत्रह, चलिए भाग देकर ही चेक कर लेता ना भाई, फिर क्या दिक्कत है। Fifty three forty six seventy seven divided by seventeen, सत्रह के सत्रह, सत्रह दो चौंतीस, सत्रह तीन इक्यावन, ठीक है, तीन बार जाता है इक्यावन आता है, ठीक है, दो बच गया, सत्रह दो सत्रह के सत्रह, ठीक है, पीछे क्या बच गया भाई, पीछे बच गया चौबीस में से सत्रह गया, तीन और चार सात, ठीक है, छह लगाया, सत्रह के सत्रह दो चौंतीस, तीन इक्यावन, सत्रह चौका अड़सठ, सत्रह चौका अड़सठ, चार बार अड़सठ आ गया, ठीक है, पीछे बच गया आठ एंड सात हमने लगा दिया, सत्रह चौका सत्रह पंचो पिचासी, नहीं पिचासी कहाँ आता है, पिचासी आता है ना, अड़सठ के बाद पिचासी आएगा, ठीक है, हाँ सही है, दो लगाया सात लगाया, सत्रह एकम सत्रह, पीछे क्या बच गया दस, क्योंकि देखिए बेटा सत्ताईस यहाँ पर शेषफल बच गया, सत्ताईस में से सत्रह को घटाना है तो पीछे क्या बच गया दस बच गया, जो कि डी अपना उत्तर है। बेटा समझ में आया क्या?
चलिए बात करते हैं दसवें प्रश्न के बारे में। यदि 73 28 plus A is equal to 24 93 plus this, then A का मान क्या होगा? अरे बेटा क्या बात है, सिंपल सी कैलकुलेशन है, पूर्ण संख्या वाला चैप्टर है, होल नंबर्स वाला आपका चैप्टर है। जल्दी से बताओ बेटा। हमारी शादी में क्या लिख रहे हो भैया, कैसे कैसे कमेंट लिख रहे हो तुम लोग। चलिए बेटा कोई नहीं, बधाई दे रहे हो तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का कि आपने मुझे बधाई दी, आप सभी का मोस्ट वेलकम है। ठीक है भाई, 73 28 plus A is equal to this this this, then A का मान क्या होगा? तो देखिए सिंपल सा एक प्रोसेस है, इन इन सबको जोड़ना है और इसको घटाना है। ठीक है भाई, सो चौबीस तिरानवे के अंदर हमें छिहत्तर पच्चीस, ये हार्ड क्वेश्चन नहीं है लेकिन थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है, समय थोड़ा ज्यादा लेगा अपना। ठीक है, पहले इसको जोड़ दीजिए, क्या आ गया आठ, ग्यारह का एक हासिल लगी एक, पांच और छह, ग्यारह का एक हासिल लगी एक, दस। ठीक है, इतना मुझे मिल गया। इसमें से मुझे माइनस करना है इसको, सो seven three two eight minus कीजिए जीरो, ग्यारह में से दो गए पीछे बचे नौ, ग्यारह में से दो गए पीछे बचे नौ, एंड uh, इसके पास बच गया जीरो। ठीक है, अब इससे लिया जीरो मतलब कि यहाँ पर बच गया नौ। ठीक है, जीरो था, जीरो यानी कि दस, दस में तीन गया सात, सात नौ में से सात के पीछे बचे दो, two seven nine zero, two seven nine zero C अपना एकदम सही उत्तर है बेटा। चलिए भाई बेटा बात करते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। न, सर एग्जाम पास में आ, है, डर लग रहा है, मोटिवेशनल शायरी सुनाओ। चले बेटा मोटिवेशनल शायरी जरूर सुनाएंगे। सबसे पहले ग्यारहवें प्रश्न को थोड़ा सॉल्व कर दो। यदि बत्तीस चौदह माइनस एम बराबर इतना है तो एम का मान कितना होगा? जल्दी से बेटा कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो। देखिए मोटिवेशनल शायरी कुछ नहीं है, मेरा मोटिवेशनल सॉन्ग जो है, जो स्पेशली मैंने जवाहर नवोदय विद्यालय entrance exam के लिए ही बनाया है, उसको एक बार जाकर के सुन लीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। क्योंकि उस गाने में मैंने बहुत कुछ लिखा है। सबकी है बस एक पुकार, करना है सपना साकार, तूफानों से लड़के भी अब की बार नवोदय पार, अब की बार नवोदय पार, है ना बेटा। चलिए देखिए अभी धूप बहुत ज्यादा रहती है, ये आपको पता है, है ना। इस धूप से बचने के लिए पानी की बोतल हमेशा पास में रखो, ज्यादा धूप में मत घूमो, जुकाम हो जाएगा, बुखार आ जाएगा तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है भाई। हमारे यहाँ पर राजस्थान में लू चलती है, क्या चलती है? लू। एक जो हवा चलती है या फिर एक बहुत ज्यादा हॉट जो मतलब कि यहाँ पर हवा होती है, विंड होती है, उसको हम लोग लू कहते हैं, लू। अगर किसी को जुकाम हो गया तो हम लोग कहते हैं कि उसको लू लग गई है, है ना। तो आप लोग भी उससे बच के रहना। चलिए हम लोग बात करते हैं बत्तीस चौदह माइनस एम बराबर इतना है तो एम का मान क्या होगा। चलिए तो एम को उस साइड लेकर के जाओ, इन सबको इस साइड लेकर के आ जाओ, ठीक है। तो एम बराबर क्या हो गया फिर, ये जो है ये यहाँ पर पॉजिटिव का हो गया, या फिर सबसे पहले इसकी बात कर देते हैं भाई, बत्तीस चौदह माइनस ये हो गया छिहत्तर बत्तीस, और वो वाला हो गया पॉजिटिव का, ये वाला हो गया पॉजिटिव का सिक्स फोर नाइन टू, ठीक है। क्योंकि जब उस साइड जाएंगे तो माइनस वाला पॉजिटिव का हो जाएगा, पॉजिटिव वाला माइनस क्या हो जाएगा, एंड इस प्रकार से प्रोसेस अपना होते होते ये आ गया एम बराबर, ठीक है। अब इन दोनों को आप जोड़ दीजिए, सबसे पहले चार और दो छह, एक और नौ दस का जीरो हासिल लगी एक, ठीक है। चार और एक पांच, पांच और दो सात, ठीक है, तीन और छह नौ। अब इसमें से मुझे घटाना है छिहत्तर बत्तीस, ठीक है। अब छह में से चार गया, सॉरी दो गया, पीछे बचा चार, दस में से तीन को माइनस नहीं कर सकते, सॉरी जीरो में से, तो हमने लिया दस, दस में से तीन गया, पीछे बचा सात, ठीक है। अभी छह में से छह गया जीरो, नौ में से सात गया दो, दो हजार चौहत्तर, ठीक है भाई। तो डी अपना यहाँ पर सही उत्तर है बेटा, आप सभी का एकदम सही उत्तर है। आपकी शादी कौन से जिले के कौन से गार्डन में है? हितेश सिंह, अच्छा कौन से जिले के कौन से गार्डन में है बेटा? देखिए जैसलमेर जिले में हमारे यही है श्री साई गार्डन, हमारे स्टूडियो के पास ही है। तो हमारा all rounder BSS coaching institute के हमने अभी दस स्टूडियो बनाए हैं, जहां पर दो स्टूडियो अभी वर्किंग में है, बाकी के आठ स्टूडियो में से पांच स्टूडियो हमने Sainik School entrance exam के लिए दिए हुए हैं कि भाई वहां पर Sainik School entrance exam की कोचिंग होगी एंड उसके लिए वीडियोस बनेंगे, ठीक है। एंड बाकी के जो है उसमें से दो हम अभी हाल फिलहाल यूज कर रहे हैं, एक जो है वो अभी तक थोड़ा सा वर्किंग में नहीं है, उसमें कुछ दिक्कतें हैं तो सॉल्व हो जाएगी तो उसको भी स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। उसी स्टूडियोज के पास में है हमारा श्री साई गार्डन, तो वहां पर अपना सारा कुछ होने वाला है, ठीक है, शादी का जो भी है प्रोग्राम। चलिए हम लोग बात करते हैं बारहवें क्वेश्चन के बारे में। निम्नलिखित में से x का मान ज्ञात कीजिए, find the value of x from the following. निम्नलिखित में से x का मान क्या होगा, जल्दी से बेटा बताओ भाई। चलिए भाई चलिए, एक हजार स्टूडेंट कंप्लीट होने वाले हैं बेटा, क्या बात है, एक हजार स्टूडेंट हमारे कंप्लीट होने वाले हैं। <clears throat> चलिए इसमें हमें x का वैल्यू निकालना है, x का मान निकालना है। क्या होगा बेटा कि इस x को उस साइड लेकर के जाओ, ठीक है, तो x बराबर क्या आएगा, x बराबर क्या आएगा, इसको इस साइड ले आओ, ठीक है, तो सात हजार छह सौ बयालीस प्लस आठ सौ सड़सठ प्लस आठ पांच सौ तैयलीस, और उसमें देखिए बेटा कि ये उस साइड पॉजिटिव हो गया, ये इस साइड माइनस का हो गया, ठीक है, तो माइनस का हो गया अट्ठाईस तिरानवे, अट्ठाईस तिरानवे। चलिए सबसे पहले इन सबको जोड़ देते हैं, ठीक है, सात और तीन दस, दस और दो बारह, बारह का दो हासिल लगी एक, ठीक है भाई, चार और छह दस, दस और चार चौदह और एक पंद्रह, पंद्रह का पांच हासिल लगी एक, ठीक है, आ, पांच और आठ थर्टीन, थर्टीन और छह उन्नीस और एक बीस, बीस का जीरो हासिल लगी दो, ठीक है, सात और दो नौ, ठीक है, इसमें से मुझे माइनस करना है अट्ठाईस तिरानवे, ठीक है, बारह में से गया तीन, पीछे बच गया बेटा, बारह में से तीन गया, पीछे बचा नौ, ठीक है, एंड फिर यहां पर चार बच गया, चौदह में से नौ गया, पीछे बचा पांच, चौदह में से नौ गया, पीछे बचा पांच, ठीक है, एंड फिर यहां पर तो बेटा जीरो है, मतलब कि मैंने एक यहां से मांग के लिया था, नौ यहां पर है भाई, ठीक है, तो दस, दस से इसने दिया नौ, नौ में से आठ गया, पीछे बचा एक, एंड फिर फाइनली क्या बचता बेटा आठ, आठ में से दो गया, पीछे बचा छह, six one five nine. B अपना यहाँ पर बेटा एकदम सही उत्तर है। किस किस का आ रहा है भाई बी, किस किस का उत्तर आ रहा है? चलिए भाई चलिए, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया। तेरहवें प्रश्न के बारे में बात करें, चौवालीस एक सौ दो माइनस सत्ताईस नौ सौ अड़तालीस का अंतर ज्ञात कीजिए। अरे भाई साहब अंतर मतलब कि इसका सॉल्यूशन ज्ञात करना है कुल मिला के। चलिए ये आपका होमवर्क है, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है वैसे तो, क्योंकि इसके अंदर एक्चुअली क्या होता है कैलकुलेशन में है ना, वो जो जो एग्जामिनर होता है ना उसका उद्देश्य क्या है पता है, आपको फंसाना है, क्योंकि आप लोग थोड़ी सी एक माइनस प्लस की गलती कर लेते हो, जोड़ बाकी में थोड़ी सी गलती कर लेते हो, पूरा उत्तर ही चेंज हो, हो जाता है, ठीक है। तो ये गलती अपने को नहीं करनी है, जल्दी से इस होमवर्क का उत्तर दीजिए, ये आपका होमवर्क है, जल्दी बेटा। चलिए हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन के बारे में, क्योंकि नेक्स्ट सेशन के लिए हम लोग एक नई चीज स्टार्ट कर रहे हैं, सात का सात। क्या है बेटा? सात का सात, मतलब कि एस के एस, ये एक सीरीज होगी जहां पर हमेशा आपको सात क्वेश्चन बताए जाएंगे। देखिए सात क्वेश्चन, क्योंकि हमारे यहाँ पर एक मतलब भारत के अंदर बहुत ही अच्छा रिवाज है कि शादी के समय सात फेरे होते हैं, सात वादे होते हैं, ठीक है। इसी प्रकार से वो सात क्वेश्चन हम लोग आपको बताएंगे हमेशा, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हर चैप्टर के हिसाब से, कॉन्सेप्ट के हिसाब से। तो वो हम हमारे दो हजार तेईस के सेशन के लिए जो कोर्सेज लॉन्च होंगे हमारे, उसके अंदर बताएंगे आपको, ठीक है भाई। चलिए जब माइनस एक को स्वयं से पचास बार गुणा किया जाता है तो गुणनफल क्या होगा? देखिए बेटा ये जो क्वेश्चन है ना, इसके अंदर बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन होती है, लेकिन अब आपकी कंफ्यूजन को आपको दूर कर लेना है, ज्यादा कंफ्यूजन को अपने पास मत रखना। क्या होता है, सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है यहाँ पर, माइनस एक को पचास बार गुणा करना। अब ये जो पचास बार आप कर रहे हो ना, इसको देखो, सम और विषम, ये दो चीजें, ओड ओड और इवन। अगर ये पचास सम है तो अपना उत्तर आएगा पॉजिटिव का एक, अगर ये विषम है, मान लीजिए 49 है, तो अपना उत्तर आएगा माइनस का एक। ठीक है, तो अपना उत्तर क्या है यहां पर, डी है, पॉजिटिव का एक। चलिए भाई बेटा, चलिए भाई, चलिए बात करते हैं पंद्रहवें प्रश्न के बारे में, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन के बारे में। जब माइनस एक को स्वयं से पैंतीस बार गुणा किया जाता है, देखिए भाई जब पैंतीस बार कर रहे हो मतलब पैंतीस एक क्या है, विषम संख्या है कि नहीं है, एक ओड नंबर है कि नहीं है, पैंतीस एक विषम संख्या है, तो अपना माइनस एक का जब पैंतीस बार गुणा करोगे तो माइनस का एक ही आएगा। क्या आएगा बेटा, माइनस का एक ही आएगा, बी अपना उत्तर हो जाएगा। एंड इससे पहले क्या था, उसको पचास बार गुणा कर रहे थे, तो पचास एक क्या है भाई, सम संख्या है, एक इवन नंबर है, इस कारण से अपना उत्तर क्या हो गया भाई, अपना उत्तर हो गया था यहाँ पर पॉजिटिव का एक। चलिए भाई बेटा बात करते हैं सोलहवें प्रश्न के बारे में, आज के हमारे सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन के बारे में। एक विभाजन प्रश्न में, एक विभाजन के प्रश्न में सात हजार छह सौ तेईस को तेईस से विभक्त करते हैं तो सही भागफल और सही शेषफल क्या होंगे, यानी कि भागफल और शेषफल हमें क्या मिलेगा वो अपने को बताना है। कुल मिलाकर भाग देना है। अब भाग के बाद अपने को पता होना चाहिए कौन सा भागफल होता है, कौन सा शेषफल होता है, और वही अपने को निकालना है। चलिए भाई छिहत्तर तेईस, अब यहां पर आपका कैलकुलेटर जो होता है वो भी काम नहीं आएगा, ये आपको पता है। जो एग्जामिनर है ना वो बहुत ज्यादा फंसाने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पर अब आपका कैलकुलेटर भी काम नहीं आएगा, क्योंकि जब आप कैलकुलेटर से छिहत्तर तेईस के अंदर भाग देते हैं ना, तो भाई साहब जो उत्तर आएगा वो पॉइंट में आएगा, तो वहां पर आपको शेषफल पता नहीं चल पाएगा और ना ही आपको भागफल पता चल पाएगा। चलिए भाग देते हैं, कितनी बार जाएगा भाई, दो बार ही जाएगा, दो से ज्यादा कहां जाएगा, ठीक है, या तीन बार देते हैं, तीन बार भी जाएगा, हाँ तीन बार भी भाग जाएगा, ठीक है, क्योंकि तीन तिया नौ आ गया, तीन दूने छह आ गया। चलिए अब पीछे सात बच गया, दो बच गया, अब भाग दिया हमने, फिर से तीन बार जाएगा, सिक्सटी नाइन आ गया, पीछे बच गया तीन और तैंतीस ये बच गया, और एक बार भाग ये जा चुका है, ठीक है। सो तेईस ये आ गया, मतलब कि पीछे बच गया अपने पास नौ, नौ नहीं बचेगा, दस, दस बच जाएगा, ठीक है। तो देखिए भागफल हो गया तीन सौ इकतीस और शेषफल हो गया दस, तो तीन सौ इकतीस दस भी अपना उत्तर हो जाता है बेटा, बी अपना उत्तर हो जाता है बेटा। समझ में आ रहा है क्या?
चलिए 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 चलिए, आज का हमारा सत्रहवां प्रश्न है, सेवनटीन नंबर क्वेश्चन। दो संख्याओं का गुणनफल चौहत्तर सात सौ सत्ताईस है, यदि पहली संख्या दो सौ सात है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। पहली संख्या यदि दो सौ सात है, दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। दो संख्याओं का गुणनफल इतना है, यदि पहली संख्या इतनी है। बेटा सिंपल सा क्या कह रहा है कि एक संख्या x है, दूसरी संख्या दो सौ सात है, दो सौ सात है, गुणा करने पर अपने को मिल रहा है चौहत्तर सात सौ सत्ताईस। भाई साहब चौहत्तर सात सौ सत्ताईस के अंदर, चौहत्तर सात सौ सत्ताईस के अंदर दो सौ सात का भाग दे दीजिए तो आपको दूसरी संख्या भी मिल जाएगी। अब दो सौ सात का भाग कैसे देते हैं देखिए, अब बहुत सारे बच्चे कहते हैं गुरुजी ये तो बहुत ही बड़ा लेंदी क्वेश्चन हो गया, फिर तो यार ऐसे कैसे हम लोग दो सौ का भाग देंगे नहीं देंगे। चलिए भाई भाग देते हैं, दो सौ सात का भाग दिया मैंने, ठीक है। अब दो सौ सात के जब मैंने भाग दिया तो देखिए दो दूने चार, दो तीन छह होता है, तो छह बार तो भाग जाएगा जाएगा, ठीक है। तो सात संग बयालीस, ठीक है, एंड छह दूने बारह, अरे नहीं ऐसा नहीं होगा, दो सौ सात को हमें छह से गुणा करना है, सात संग बयालीस का दो, अस लगी चार, चार छह दूने बारह, और ये तो बारह ज्यादा चला गया भाई, ज्यादा चला गया, ज्यादा चला गया, तो अपने को छह बार तो हम दे नहीं पाएंगे, तीन बार देते हैं, ती, तीन तीन ठीक है, तीन बार जाएगा। दो सौ सात इंटू में तीन करी, सात ये इक्कीस आ गया, एंड तीन दूने छह आ गया, छह सौ इक्कीस आ गया भाई साहब, ठीक है, छह सौ इक्कीस। अब इसमें से माइनस कीजिए, पीछे छह बच गया, दो बच गया, एक बच गया, एक सौ छब्बीस आ गया, दो हमने यहाँ पर उतार दिया, ठीक है भाई। अब दो का भाग जाएगा करीब छह बार, है ना, छह दूने बारह आता है, ठीक है, तो सात से बयालीस एंड छह दूने बारह, बारह सौ बयालीस, बीस पीछे बच गया एंड दो हमने उतार लिया, ठीक है, तो पूरा का पूरा भाग गया एक बार, तो छह सौ इकसठ अपना हो गया भागफल, एंड सॉरी थ्री सिक्सटी वन है ना, थ्री सिक्सटी वन हो गया भागफल, and find the second number, ये अपना सेकंड नंबर है थ्री सिक्सटी वन, ठीक है बेटा, आगे समझ में। चलिए, तो मतलब ज्यादा नंबर देख, ज्यादा बड़ा देख करके डरना नहीं है एंड छोटा देख करके उसको चुन्नू मुन्नू समझना भी नहीं है, ठीक है, तो ये थोड़ी गलतियां मत कर देना। चलिए हम अट्ठारहवें प्रश्न के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। दो संख्याओं का गुणनफल छह हजार दो सौ एक है, छह हजार दो सौ एक है, यदि पहली संख्या 53 है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए, ये आपका होमवर्क हो गया, ठीक है, जिसका उत्तर मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है बेटा। तो वैसा वैसा क्वेश्चन है, इसको सॉल्व कर दीजिए जल्दी जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दीजिए, फिर हम और आगे बढ़ते हैं बेटा। कर दो कर दो कर दो कर दो, ज्यादा समय नहीं है हमारे पास रे, ज्यादा समय नहीं है। लाइक कर दिया है क्या बेटा? लाइक तो कर दो, उसके लिए आपके पास समय है भाई।
एक तो हमारे राजस्थान के अंदर बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है, पता है आपको, वाटर की प्रॉब्लम होती है। बहुत बार तो ऐसी दिक्कत होती है कि हमारे को पीने का पानी ना मिले, पता है। और ऊपर से भारत पाकिस्तान का बॉर्डर भी पास में है हमारे, ठीक है, भारत पाकिस्तान का बॉर्डर, पानी नहीं है, रेत ही रेत आती है, कभी तूफान, कभी आंधिया, कभी क्या, कभी मतलब पूछो मत, वैसी यहाँ पर हालत हो रही है। क्योंकि मैं एक एक साल है ना हैदराबाद में रहा था। हैदराबाद आपने नाम सुना होगा। तो हैदराबाद में क्या है कि बहुत अच्छी फैसिलिटी थी वहां पर, वहां पर ना तो कोई तूफान की बात, ना कोई ऐसा, मौसम भी बहुत अच्छा रहता था, सुहावना, एंड वाटर की कोई दिक्कत नहीं वहां पर, मतलब बहुत ही अच्छा वेल मेंटेन्ड था वो। लेकिन अगर राजस्थान की बात की जाए तो भाई भौगोलिक दृष्टि से तो भाई सब बहुत खराब हो रखा है यहाँ का हालत, ठीक है भाई। चलिए बात करते हैं हम लोग और आगे। खैर ये सारी प्रॉब्लम बताने से क्या होगा, सॉल्यूशन तो निकालना ही पड़ेगा हमारे कोई, ठीक है। उन्नीसवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं। उन्नीस बल्लों का क्रय मूल्य मतलब कि लागत मूल्य अड़तालीस हजार आठ सौ ग्यारह रुपए है। यदि प्रत्येक बल्ले का क्रय मूल्य समान है तो प्रत्येक बल्ले का क्रय मूल्य कितना है? अरे बेटा क्या बात है, उन्नीस बल्ले हैं बेटा, कितने बल्ले हैं? बल्ले मतलब क्या हो गया, बैट हो गया है ना, बैट जो होता है। उन्नीस है, कितने? उन्नीस है। अब हर किसी की जो कीमत है वो सेम है, जो कीमत है वो सेम है। अगर सेम है मतलब हम उसको एक्स मान सकते हैं। एंड कुल मिलाकर कितने हैं भाई साहब, अड़तालीस आठ सौ ग्यारह। तो हर बल्ले की कीमत कितनी होगी, एक्स बराबर कितना हो गया, अड़तालीस आठ सौ ग्यारह बट्टा में उन्नीस, उन्नीस का भाग दे दो। चलिए भाई भाग देते हैं, अड़तालीस आठ सौ ग्यारह, उन्नीस का उन्नीस, उन्नीस दो अड़तीस, उन्नीस दो अड़तीस, उन्नीस तीन सत्तावन, उन्नीस सौ का अड़सठ, उन्नीस पंजे नहीं आता मुझे पहाड़ा भाई, बेइज्जती करने की जरूरत नहीं है इधर। उन्नीस का पहाड़ा, चलिए उन्नीस इंटू पांच करते हैं, उन्नीस पंजे पिचानवे, उन्नीस छंग एक सौ चौदह, तो उन्नीस पंजे करते पिचानवे, ठीक है भाई। वैसे मुझे पहाड़ा तो आता है लेकिन मैं थोड़ा कंफ्यूजन रहता हूँ, अठारह और ये जो दो पहाड़े हैं ना इनके बीच में हमेशा मुझे कंफ्यूजन रहती है। चलिए पांच और आठ तेरह, एक इकतीस। अब एक सौ इकतीस के अंदर उन्नीस का भाग देना मतलब कि उन्नीस इंटू हम लोग चार नहीं करेंगे, सात नहीं करेंगे, आठ नहीं करेंगे, सात, सात भी नहीं होगा, छह होगा, छह बार जाएगा तो एक सौ चौदह आ जाएगा, ठीक है बेटा, एक सौ चौदह ये आ गया। अब माइनस कर दोगे तो भाई सब क्या आ जाएगा, एक सौ इकतीस में से एक सौ चौदह माइनस कर दीजिए, सत्रह आ गया, ठीक है, क्योंकि समय नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चन है हमारे पास अभी, ठीक है, समय नहीं है। सो सत्रह ये आ गया एंड एक हमने एक और ले लिया। अब हम लोग उन्नीस का फिर से भाग देते हैं, या तो भाई सब नौ बार भाग जा ही रहा है, सीधी सी बात, इतना तो पहाड़ा मुझे भी आता है उन्नीस का, ठीक है। तो पच्चीस उनसत्तर, पच्चीस उनसत्तर अपना उत्तर है, ए अपना एकदम सही उत्तर है बेटा। तो आ गया समझ में भाई?
हंस रहे हो हैं? अरे पहाड़े मैंने बहुत याद किए थे जब मैं लाइक आठवीं सातवीं में पढ़ता था ना, तो मैंने पहाड़े ही पहाड़े याद किए। उसके बाद क्या है ना कि पहाड़ों का इतना यूज ही नहीं हुआ मेरे पास, पता है, क्योंकि उसके बाद आपको पता है कि नाइन्थ के बाद तो वो स्टार्ट होता है sine theta, cos theta, cosec sec, वो टीटा, ये एंगल वैसा एंगल, तो वहां पर इतना है ना पहाड़ों का नहीं, लाइक ये जो होता है ना दो एकम दो, दो दूनी चार, इतना इनका यूज नहीं होता। वहां पर सबसे ज्यादा यूज है कि मेथड्स को याद करना या जो उनकी लाइक कॉन्सेप्ट्स है उनको याद करना होता है, ठीक है। तो मैथ्स थोड़ी सी चेंज होगी, आप जब आप नाइन्थ को पार करते हो ना तो आपकी मैथ्स बिल्कुल चेंज हो जाएगी। ये जो कैलकुलेशन वाला कॉन्सेप्ट है नहीं, ये तो ठीक है, चलो आप बच्चे लोग बार बार बोल रहे हो सर आप वीडियो बनाओ पढ़ाओ पढ़ाओ, तो भाई हम आपके लिए बना रहे हैं वैसे तो, ठीक है भाई। चलिए बीसवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं। चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या का गुणनफल क्या होगा? चलिए भाई, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और तीन अंकों की छोटी से छोटी संख्या का गुणनफल कितना होगा? बड़ा जल्दी बताओ भाई, मतलब कि बच्चे बहुत समय से इंतजार कर रहे थे, है ना, गुरुजी आओ गुरुजी आओ गुरुजी आओ के वीडियो बनाओ आप तो। चलिए कोई बात नहीं। What is the product of the largest four digit number and the smallest three digit number? देखिए सबसे ज्यादा सबसे बड़ी चार अंकों की संख्या कौन सी होगी भाई? एक दो तीन चार, एंड तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या ये हो गई। एंड ये पूछ क्या रहा है कि इनके इनका गुणनफल क्या होगा, गुणा करेंगे तो क्या आएगा nine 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 zero zero, ये अपना उत्तर आना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर सी के अंदर हमारा एग्जैक्टली मैच करता है। चले बेटा, क्या बात है, क्या बात है। अभी मैं देखता हूं कौन कौन बच्चा बैठा है, कौन कौन लाइक कर रहा है कि नहीं कर रहा है। चलिए भी चलिए, सोमनाथ प्रो गेमिंग भी बता रहे हैं good evening sir, good evening बेटा, good evening everyone, good evening, good evening. हाँ सर समझ में भी आ गया। चलिए भाई बीस का ठीक है। अयान कह रहे हैं ठीक है भाई बेटा तुम्हारा भी सही है बेटा। सर आप कहाँ के रहने वाले हैं? भाई मैं जैसलमेर का रहने वाला हूँ। राजस्थान के अंदर एक जिला है जैसलमेर, उसके अंदर एक शहर, छोटा शहर पड़ता है जिसका नाम है पोखरण, आपने सुना होगा, न्यूक्लियर सिटी ऑफ इंडिया, ठीक है भाई, वहीं का रहने वाला हूं मैं। शीला शुक्ला कह रहे हैं सर मेरा नाम लीजिए। रंजीत मंदन कह रहे हैं सर I am मोहित। चले भाई मोहित कोई बात नहीं। विनोद कुमार कह रहे हैं सर I am Priyanshu Kumar. ठीक है भाई बेटा, सभी सभी का नाम लेंगे, जरूर लेंगे, आप सब लास्ट तक बने रहिए, सबका नाम आएगा। चलिए भाई बात करते हैं इक्कीसवें प्रश्न के बारे में। तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या और चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या का गुणनफल क्या होगा? तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कौन है बेटा? नाइन नाइन नाइन, ठीक है। चार अंकों की छोटी कौन है बेटा? एक दो तीन चार। अब क्या होगा? Nine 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 zero zero zero, ये अपना उत्तर हो गया भाई, ये अपना उत्तर हो गया। So nine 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 zero zero zero, nine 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 zero zero zero, ये अपना एकदम करेक्ट आंसर है भाई। सही है बेटा, सही है सर, मेरा नाम ले लीजिए, मेरा नाम लीजिए भाई।
बीकानेर सी सर आप कहाँ के हो भाई, बता चुका हूं मैं। मीना देवी सर मेरा नाम लीजिए, ओके। शायरी यूट्यूबर, सबका सबका नाम लेंगे बेटा, जल्दी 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 आ जाओ भाई, आ जाओ। लाइक अभी तक पहुंचे नहीं है बेटा, अभी तक देखिए लाइक तो हजार होने वाले हैं, लेकिन आप लोगों की क्वांटिटी हजार के बाहर नहीं जा रही भाई। अब की बार नवोदय पार, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। चलिए बात करते हैं बाईसवें प्रश्न के बारे में। आज के हमारा बाईसवां प्रश्न, अंकों तीन जीरो आठ के उपयोग से बनाई जा सकने वाली तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या का गुणनफल क्या होगा। ठीक है भाई, ये अंकों का हमें यूज करना है और अपने को क्या बताना है कि बन सकने वाली तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या का गुणनफल। चलिए भाई, अब इससे तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या तो होगी आठ तीन जीरो एंड तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या होगी तीन सौ आठ। ठीक है, अब इनका गुणनफल चाहिए हमें। चलिए भाई साहब कोई बात नहीं, तीन सौ आठ के अंदर 83 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, देन उसको उसके पीछे जीरो जोड़ देना, आठ तिया चौबीस, तीन तिया नौ। ठीक है, ठीक है बेटा, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए आठ वाटी चौसठ, आठ तिया चौबीस, तो चार छह पंद्रह का पांच दस लगी एक पांच दो, जीरो और लगा लो इसके पीछे। ठीक है, तो पच्चीस पांच सौ चौसठ जीरो, पच्चीस पांच सौ चौसठ जीरो, ये रहा बी अपना एकदम सही उत्तर बेटा। बेटा आ गया समझ में? चलिए भाई, चलिए चलिए, सही है, एकदम सही है भाई, सभी बच्चों का सही उत्तर आ रहा है। अभी मैं सबका नाम लूंगा भाई, कोई बात नहीं। गुड इवनिंग सर भाई, गुड इवनिंग बेटा, क्या नाम है, क्या नाम है बेटा आपका? शंभू श्रीवास्तवा, गुड इवनिंग बेटा। Jyoti Chaudhary, I am Anjali, okay Anjali बेटा। Take my name, I Ayodhya Jha, Ayodhya Jha, ठीक है। प्रभात, एक तो क्या है कि भाई थोड़ा स्क्रीन का कलर जो है वो ब्लैक हो रखा है, रात के शाम को सात बजे के बाद ऑटोमेटिक चेंज कर लेता है भाई। एंड्रॉइड है भाई, क्या कर सकते हैं, एप्पल का ले जितने पैसे नहीं है पास में हैं। चलिए भाई दिखाइए भाई, दिखाइए अपने अपने। और All Rounder BSS को लाइक सब्सक्राइब किया क्या? हाँ जी भाई कर लिया, सभी बच्चों ने कर लिया, मुझे पता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। ट्वेंटी थर्ड नंबर क्वेश्चन, अंकों चार नौ तीन के उपयोग से बनाई जा सकने वाली तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या का गुणनफल क्या है? चलिए भाई, अंकों चार नौ तीन के उपयोग से बनाई जा सकने वाली तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या का गुणनफल क्या होगा? चलिए, सबसे बड़ी बड़ी संख्या होगी नौ चार तीन और सबसे छोटी संख्या होगी तीन चार नौ। इनका गुणनफल हमें चाहिए। नौ तिया सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस और चार अड़तीस, नौ नौ इक्यासी और तीन चौरासी। ठीक है, चलिए चार तिया बारह, चौरासी आ गया ना, चार तिया बारह, चार चौक सोलह और सत्रह, नौ चौक छत्तीस और एक सैंतीस, तीन तिया नौ, चार तिया बारह और नौ सत्ताईस और एक अट्ठाईस, ठीक है, सात ग्यारह और नौ बीस, अरे भाई पहले ये जोड़ दीजिए ना, चलिए पहले ये जोड़ दिया, सात का सात आ गया, दस का जीरो आ गया, हासिल लगी एक, ठीक है। अभी ऊपर क्या आ गया बेटा, अपने पास आ गया पांच, पांच और बारह, बारह और नौ इक्कीस का एक, हासिल लगी दो, ठीक है, दस और सात सत्रह और दो उन्नीस, उन्नीस, उन्नीस का एक लग गया, एंड ग्यारह और एक बारह का दो, हासिल लग गया एक तीन लग गया, ठीक है, बत्तीस इक्यानवे जीरो सात, डी अपना एकदम सही उत्तर है बेटा। देखिए कैलकुलेशन मतलब क्या है ना कि सिर्फ समय लेगी आपका, समय लेगी, बाकी गलतियां नहीं होगी अगर आपने बिल्कुल मतलब इसको एक्टिव करके काम किया तो, ठीक है भाई। चलिए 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 अभी हम लोग नेक्स्ट और बात करते हैं। नेक्स्ट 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 क्वेश्चन निकाला क्या? चलिए ये आपका होम, अरे होमवर्क क्या दूं मैं इसको भाई, इसको होमवर्क क्या दूं मैं, ये तो होमवर्क देने के लायक भी नहीं है बेटा। एक कॉल आ रहा है, आप इसको सॉल्व कीजिए, तब तक मुझे बताइए इसका उत्तर क्या होगा। हाँ भाई, है हाँ, आधे घंटे मानो, आधे घंटे मानो, हाँ आओ। चलिए बेटा जल्दी बताओ इसका उत्तर क्या होगा भाई। जब किसी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई किया जाता है तो क्या आता है बेटा? है जी, लाइक तो सबसे पहले आता है, है ना, लाइक कर दो भाई, लाइक कर दो, बार बार बोलना ना पड़े, लाइक कर दीजिए। चलिए, जब किसी नंबर को जीरो से मल्टीप्लाई किया जाता है तो हमें हमेशा जीरो ही मिलता है। तो फाइनली अपना उत्तर क्या होगा? ए अपना जीरो एकदम सही उत्तर है भाई, सभी का सही उत्तर है भाई, सभी का सही उत्तर है जीरो जीरो, भले पांच जीरो लगाओ भले चार जीरो लगाओ। चलिए बात करते हैं आज के हमारे पच्चीसवें प्रश्न के बारे में। छह सौ सत्तावन और सौ का गुणनफल क्या होगा? छह सौ सत्तावन और सौ का, देखिए जब सौ का किसी के साथ गुणा किया जाता है ना तो उसके पीछे दो जीरो बढ़ जाते हैं, बस यही है। अब छह सौ सत्तावन है तो उसके पीछे दो जीरो बढ़ जाएंगे, छह सौ सत्तावन दो जीरो, बस ये अपना डी उत्तर हो गया। तो भाई ये तो बहुत चुन्नू मुन्नू क्वेश्चन है, आप सभी को आते ही होंगे। छब्बीसवें की जैसी बात करते हैं तो भाई तीन सौ इक्यासी और एक हजार का गुणनफल क्या होगा? तो भाई साहब तीन सौ इक्यासी के पीछे तीन जीरो लगा लो, ये हो गया अपना उत्तर सी। चलिए भाई बात करते हैं सत्ताईसवें प्रश्न के बारे में। सत्ताईसवें प्रश्न का उत्तर बेटा क्या होगा? Seven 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 divided by A is equal to ग्यारह, तो ए का मान क्या होगा? चलिए भाई सेवन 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 सेवन, ये हो गया चार बार सेवन और फिर दो बार और है, तो seven seven divided by A इज इक्वल टू ग्यारह है। तो भाई साहब ग्यारह को उस साइड ले जाओ, सॉरी यहाँ ले आओ और एक उस साइड ले जाओ, तो ये बराबर क्या आ गया seven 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 divided by ग्यारह, सात बार गया, सात बार गया, सात बार गया, लेकिन बीच में जीरो आएंगे, ठीक है भाई, सात सौ सात और जीरो सात, ठीक है बेटा, सात सौ सात जीरो सात ए अपना उत्तर होगा। किस किस का आ रहा है भाई ये सात सौ सात जीरो सात किस किस का आ रहा है भाई? अरे सेवन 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 कैसे आएगा रे मुन्ना? देखिए ये अपन ने शॉर्टकट भले ही यूज कर लिया है, लेकिन आप एक बात समझिए कि seventy seven seventy seven seventy seven इतना दिया हुआ है, इसके अंदर ग्यारह का भाग देंगे। जब सबसे पहले भाग नहीं गया तो हमने इसको भी ले लिया, ठीक है भाई। अब सात बार भाग गया, सेवेंटी सेवन आया, जीरो बचा, सात लगाया। अब भाग अगर नहीं गया तो एक बार जीरो आएगा ना पहले, ठीक है, फिर आएगा सेवेंटी सेवन। देखिए ऊपर वाली संख्या नीचे उतरने से पहले यहां पर कुछ मांगती है, वो है जीरो, वो है जीरो, ठीक है। तो जीरो हमने दिया, फिर सेवन आया, फिर एक बार सात का भाग गया, फिर जीरो आ गया, फिर हमने सात उतारा, भाग नहीं गया, फिर से जीरो लगाया, फिर हमने सात उतारा, सेवेंटी सेवन सात बार भाग चला गया, ठीक है। सो सात जीरो सात जीरो सात ये अपना उत्तर होगा, ये अपना एकदम सही उत्तर है। चलिए बेटा बात करते हैं आज के हमारे अट्ठाईसवें प्रश्न के बारे में। निम्नलिखित व्यंजक का मान बताइए, the value of the following expression is. अब भाई साहब यहाँ पर बोर्ड मास का रूल है, बी बोर्ड मास जो होता है ना भागु जोबा, वो वाला रूल यूज होता है। चलिए सबसे पहले इनका गुणा होगा, ठीक है भाई, सबसे पहले इनका मल्टीप्लीकेशन होगा, उसके चलिए इसका मल्टीप्लीकेशन, इनका मल्टीप्लीकेशन, फिर जोड़ना है। तो वैसे ये तो बहुत ज्यादा लंबा क्वेश्चन हो गया, लेंदी प्रश्न हो गया, ठीक है भाई, फिर भी करते हैं। चलो आठ साथी छप्पन, तिरसठ और पांच अड़सठ, सात या इक्कीस और छह सत्ताईस, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीस, ठीक है, आठ चौक बत्तीस, नौ चौक छत्तीस और तीन, चार तिया बारह और तीन, चार चौक सोलह और एक, ठीक है। तो छह दस का जीरो असल लगी एक, नौ सत्रह का सात असल लगी एक, छह दस का जीरो असल लगी एक दो। पहले तो भाई साहब ये आ गया, अब इसके साथ हमें जोड़ना किसको है, इसको, ठीक है भाई। तो चार तीन नौ आठ, चार तीन नौ आठ इंटू फिफ्टी थ्री, ठीक है, आठ तिया चौबीस, नौ तीन सत्ताईस और दो उनतीस, ठीक है, तीन तिया नौ और दो ग्यारह, चार तिया बारह और एक तेरह, ठीक है, आठ पंचो चालीस, नौ पंचे पैंतालीस और चार उनचास, पांच तिया पंद्रह और चार उन्नीस, पांच चौक बीस और एक इक्कीस, ठीक है, चार नौ जीरो एक आ गया, दस तीन तेरह का तीन असला की एक तीन दो। अब इसको और इसको हमें जोड़ देना है, ठीक है भाई, सड़सठ जीरो छह एंड यहां पर ये है देखो चार नौ जीरो तीन आ, तीन दो, ठीक है। अब देखिए दस का जीरो असल लगी एक, दस का जीरो असल लगी एक, आठ नौ तीन चार, तो वैसा मेरा उत्तर आ रहा है four three nine eight zero zero, ठीक है, four three nine eight zero zero. देखिए यहां पर अपना उत्तर आ रहा है, ये रहा डी अपना एकदम सही उत्तर है। देखिए भाई साहब, अगर आपकी कैलकुलेशन बहुत अच्छी है ना, अगर आपने प्रैक्टिस बहुत अच्छी की है तो मिस्टेक नहीं होगी, और और अगर आपने प्रैक्टिस अच्छी नहीं की देन मिस्टेक होने के चांसेस बहुत ज्यादा है। चलिए भाई थोड़ा सा और आगे बढ़ लेते हैं, अभी एक हजार यूजर होने वाले हैं भाई साहब। उनतीसवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं। निम्नलिखित व्यंजक का मान बताइए, the value of the following expression is, इस एक्सप्रेशन का वैल्यू बताइए क्या होगा भाई। ये आपका होमवर्क में मैं डालता हूं, जल्दी से बेटा बताइए भाई, जल्दी से इसका उत्तर बताइए मुझे। अभी तक ग्यारह सौ अस्सी लाइक आया बेटा, ये नहीं चलेगा, ये नहीं चलेगा बेटा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, please like the video and share the video on. Okay Harsh कह रहा क्या है ना, आरजी कह रहे हैं लाइक नहीं करेंगे, मत करो भाई, मत करो, कोई बात नहीं। हमारा काम है अच्छा कंटेंट आप तक पहुंचाना, ना कभी क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज करना एंड ना ही अपने पढ़ाने के अंदाज में, ठीक है भाई। बाकी आपकी मर्जी, जाको रखे साइया मार सके ना कोई, है ना। चलो सॉल्व करो इसको, ये आपका होमवर्क है। चलिए नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये तो हो गया तीसवें नंबर प्रश्न के बारे में। निम्नलिखित व्यंजक का मान है, the value of the following expression is, इस एक्सप्रेशन का वैल्यू क्या होगा वो अपने से पूछा गया है। देखिए यहां पर हम लोग शॉर्टकट का यूज कर सकते हैं। यहां पर बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, सबसे पहले इसको मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इसको मल्टीप्लाई करते हैं एंड देन सॉल्यूशन निकालते हैं। तो भाई साहब पांच मिनट आपके वहां पर खराब हो गए, लेकिन पांच मिनट को बचाने के लिए सिर्फ थर्टी सेकंड्स के अंदर इसका उत्तर बताता हूं मैं आपको। देखिए क्या होगा, सात सौ तिरासी सात सौ तिरासी कॉमन आ रहा है, बाहर निकाल लो, पीछे क्या बच गया चार सौ तेईस में से दो सौ, ये आप माइनस कर दो, चार सौ तेईस में से तीन सौ तेईस को माइनस कर दो, तो सात सौ तिरासी इंटू में सौ, सात सौ तिरासी जीरो जीरो, ये अपना उत्तर आ गया। सात सौ तिरासी जीरो जीरो भी अपना एकदम सही उत्तर है। बेटा समझ में आया क्या? समझ में तो आया ही होगा ना, कहां जाओगे, समझ में नहीं आएगा तो। चलिए इकतीसवें प्रश्न के बारे में बात करते हैं। वर्ष 2010 में एक कस्बे की जनसंख्या दो लाख बारह हजार छत्तीस थी और अगले वर्ष इसमें चौंतीस हजार नौ सौ सत्तासी की वृद्धि हो गई। 2011 में कस्बे की जनसंख्या क्या थी? देखिए 2010 और 2011 एक साल का फर्क है, ठीक है। तो 2011 जो है वो इस 2010 का नेक्स्ट ईयर है, ठीक है, नेक्स्ट ईयर है। अब कितनी वृद्धि हुई है? चौंतीस हजार नौ सौ सत्तासी, मतलब कि इसके अंदर जोड़ दो, ठीक है, दो लाख बारह हजार छत्तीस में चौंतीस हजार नौ सौ सत्तासी को जोड़ दीजिए, तेरह का तीन हासिल लगी एक, बारह का एक, सात चार दो, ठीक है, तो दो लाख सैतालीस हजार तेईस ये अपना एकदम सही उत्तर है। इतनी जनसंख्या थी 2011 में। चलिए भी बेटा बात करते हैं आज के हमारे बत्तीसवें प्रश्न के बारे में, 32 नंबर क्वेश्चन के बारे में। वर्ष 2005 में एक शहर की जनसंख्या नौ लाख तिरसठ हजार बयालीस थी और वर्ष 2006 में नौ हजार सॉरी नौ लाख सतासी हजार आठ सौ चौसठ थी। इस अवधि के दौरान जनसंख्या में कितनी वृद्धि हुई? देखिए क्वेश्चन को घुमाया गया, इससे पहले हमें बताया गया कि भाई इतनी वृद्धि हुई है, अब बता रहा है कि भाई कुल मिलाकर इतनी होगी, तो बताओ वृद्धि कितनी हुई। चलिए नौ लाख सत्यासी हजार आठ सौ चौसठ में से इसको माइनस करना है नौ लाख तिरसठ हजार बयालीस को, ठीक है। चार में से दो गए पीछे बचे दो, छह में से चार गए पीछे बचे दो, आठ का आठ आ गया, सात में से तीन गए पीछे बचे चार, आठ में से छह गए पीछे बचे दो, चौबीस हजार आठ सौ बाईस का इंक्रीज हुआ है, सॉरी यहां पर होगा है ना, डी अपना सही उत्तर है, बाकी सब गलत है। डी अपना एग्जैक्टली एकदम सही उत्तर हो जाता है। चलिए भाई बेटा बात करते हैं आज के हमारे थर्टी थर्ड नंबर क्वेश्चन के बारे में। थर्टी थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? राहुल ने दो मकान नौ लाख अड़तीस हजार छह सौ सात रुपए और सोलह लाख चालीस हजार सात सौ छियासी रुपए में खरीदी। उसने कुल व्यय कितना किया? मतलब कि एक मकान को इतने में खरीदा, दूसरा मकान इतने में खरीदा। भाई कहां पर बिक रही है मकान मुझे बताओ, मैं खरीद लूंगा, ठीक है भाई। चलिए तो इतने में ये मकान दो खरीदे उसने, तो बताओ कुल मिलाकर दोनों मकान कितने में खरीदे हैं? चलिए सोलह लाख चालीस हजार सात सौ छियासी, नौ लाख अड़तीस हजार छह सौ, सोलह लाख है क्या फिर सात सौ छियासी कहाँ गया भाई? यही तो मैं बोलूं, अड़तीस छह सौ सात जोड़ दीजिए, तेरह का तीन हासिल लगी एक नौ तीन एक नौ सात, पंद्रह का पांच लगी एक दो, पच्चीस लाख उनासी हजार तीन सौ तिरानवे में उसने दोनों मकान खरीदे हैं।
ठीक है भाई, तो सी अपना एकदम सही उत्तर है। चलिए बेटा बात करते हैं आज के हमारे चौंतीसवें प्रश्न के बारे में। दो संख्याओं का योग उनतालीस लाख सड़सठ हजार चार सौ उनतालीस है, यदि एक संख्या सोलह लाख अठहत्तर हजार पांच सौ छियालीस है तो दूसरी संख्या क्या होगी? भाई साहब इसके अंदर से माइनस करना है। चलिए मैं सीधा माइनस करता हूं, देखिए ऊपर नीचे लिखने की जरूरत नहीं है। नौ में से छह गया, पीछे बच गया तीन, ठीक है, दोनों अपना काम हो चुका है। तीन में से चार जाता नहीं तो एक हमने इससे मांग के ले लिया, थर्टीन में से चार गया, पीछे बच गया नौ, ठीक है। अभी हम लोग क्या करते हैं, यहां पर इसके पास हो गया थर्टीन हो गया, ठीक है ना, यहां पर भी थर्टीन हो गया। अब थर्टीन में से फाइव गया, पीछे बच गया एट, ठीक है, थर्टीन में से फाइव गया, पीछे बच गया एट, ठीक है भाई साहब आपका भी काम हो गया। इसकी बात करते हैं, यहां पर बच गया अपने पास सिक्स, सिक्स में से एट जाता नहीं है तो सोलह में से आठ गया, पीछे बच गया आठ, ठीक है, सोलह में से आठ गया, पीछे बच गया आठ, ठीक है। अभी यहां पर देखिए बेटा आ, इसके पास जो है फाइव बचा हुआ है, पांच बचा हुआ है, ठीक है। अब पांच में से सात जाता नहीं है, इससे उधार ले लिया, तो पंद्रह में से सात गया, पीछे बच गया आठ, ठीक है भाई साहब आठ बच गया। अब यहां पर देखिए बेटा आठ है, आठ में से छह गया, पीछे बच गया दो, और तीन में से एक गया, पीछे बच गया दो। चलिए बाईस अट्ठासी आठ सौ तिरानवे, बाईस अट्ठासी आठ सौ तिरानवे डी अपना एकदम सही उत्तर हो जाता है। बेटा समझ में आया क्या? चलिए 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 एकदम सही है। पैंतीसवें प्रश्न के बारे में बात कर लेते हैं। मिस्टर कपिल ने बैंक में अपने खाते में तिरसठ लाख तेईस हजार दो सौ दस रुपए जमा किए। कहां रहते हैं ये भाई साहब, मिलना पड़ेगा, ठीक है, जमा किए। बाद में उसने अपने खाते से ग्यारह लाख छियालीस हजार आठ सौ पचहत्तर रुपए निकाल लिए। बैंक में उसके खाते में कितनी राशि शेष बची है? चलिए इतने रुपए निकाल लिए, माइनस कर लो भाई साहब, sixty three twenty three two one zero minus में करना है ग्यारह लाख छियालीस हजार आठ सौ पचहत्तर, ठीक है भाई साहब, माइनस कर दीजिए। दस में से पांच गया, पीछे बच गया पांच, ठीक है, नौ में से सात गया, पीछे बच गया दो, ठीक है। अभी आ, नहीं नहीं नौ नहीं बचेगा, फिर यहाँ पर नौ नहीं बचेगा भाई, नौ नहीं बचेगा। दस में से पांच गया, पीछे बच गया पांच, ठीक है। अब यहाँ पर जीरो है, दस में से सात गया, पीछे बच गया तीन, ठीक है। अभी यहाँ पर इसके पास बचा हुआ है एक, ठीक है, तो ग्यारह में से आठ गया, पीछे बच गया तीन, हम्म ठीक है, दो बच गया यहाँ पर, ठीक है, इसके पास दो बच गया। अब बारह में से छह गया, पीछे बचा छह, यहाँ पर बच गया एक अपने पास, ठीक है, यहाँ पर बच गया एक, तो ग्यारह में से चार गया, पीछे बच गया सात, ठीक है, एंड यहाँ पर बच गया अपने पास दो, दो में से एक गया, पीछे बच गया एक, और पांच ये बच गया। तो एक पांच लाख सत्रह, पता नहीं जो भी है भाई देख लो, इक्यावन छिहत्तर तीन सौ पैंतीस, इक्यावन छिहत्तर तीन सौ पैंतीस, इक्यावन छिहत्तर, ठीक है भाई, इक्यावन छिहत्तर तीन सौ पैंतीस, ए अपना एकदम सही उत्तर है। चलिए भाई इतना हो गया। अभी मैं इसके बाद वाले क्वेश्चंस नेक्स्ट हम देखेंगे। नेक्स्ट कल आप सभी को पहुंच जाना है, कल परसों या घंटे के बाद जब भी मैं आऊं लाइव, मुझे पता नहीं मैं कब आऊंगा, जब भी आऊंगा सब पहुंच जाना भाई, ठीक है। अब हम लोग थोड़ा होमवर्क वाले क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। होमवर्क वाले क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं। आप लोग बताइए पैंतीस में से कितना स्कोर बन रहा है आपका। निम्नलिखित व्यंजक का मान बताइए भाई साहब, इसका हमें मान बताना था, ठीक है। सात सौ सत्यासी, सॉरी नौ सौ सत्यासी मल्टीप्लाई में था सेवेंटी सिक्स, ठीक है। अभी सेवेंटी सिक्स की बात हो रही है ना यहाँ पर, तो नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन आप एक बात समझिए, नौ सौ सत्यासी को बाहर निकाल लो आप, नौ सौ सत्यासी यहां पर भी है, यहां पर भी बाहर निकाल लो, नौ सौ सत्यासी बाहर आ गया, पीछे क्या बच गया, छिहत्तर के साथ जोड़ना है हमें चौबीस को, छिहत्तर के साथ हमें चौबीस को जोड़ना है, मतलब कि नौ सौ सत्यासी इंटू में हंड्रेड आ गया, नौ सौ सत्यासी जीरो जीरो, ये अपना उत्तर आएगा। सो ऑप्शन नंबर सी अपना सही उत्तर है। चलिए इसी प्रकार से हम लोग बात करते हैं आज के हमारे सत्ताईसवां हो गया, छब्बीस पच्चीस, होमवर्क, होमवर्क कौन सा है और होमवर्क, होमवर्क ये रहा अठारहवां प्रश्न। दो संख्याओं का गुणनफल बासठ जीरो एक है, यदि पहली संख्या तिरेपन है तो दूसरी संख्या क्या होगी। चलिए भाई साहब बासठ जीरो एक के अंदर तिरेपन का भाग दे दीजिए, ठीक है। क्या आएगा बेटा, एक बार भाग जाएगा नौ, एक बार और गया तिरेपन, तो पीछे बच गया बेटा अपना सात सैंतीस, ठीक है भाई सैंतीस पीछे बच गया, हमने एक लगा दिया, ठीक है। अब तिरेपन इंटू में सैंतीस लगाएंगे तो कितना आएगा, कितनी बार जाएगा भाई, इतना भाग नौ या सात, नौ बार देते हैं, सात बार देते हैं, फिफ्टी थ्री सात बार देते हैं, ठीक है। फिफ्टी थ्री इंटू सेवन, सात या इक्कीस, सात पाँच पैंतीस और दो सैंतीस, ठीक है, सात बार जाएगा, एक सौ सत्रह, सो वन सेवनटीन भी अपना एकदम सही उत्तर होगा। चलिए हम लोग बात करते हैं, एक हमारा और होमवर्क था इससे पहले, आ, ये रहा, ठीक है, का अंतर क्या होगा। चलिए भाई चौवालीस एक सौ दो में से सत्ताईस नौ सौ अड़तालीस को हमें माइनस करना है। चलिए मैं सीधा ही आपको बता देता हूं, इसकी कैलकुलेशन तो आपने निकाल दी होगी, ठीक है। मैं सिर्फ आपको उत्तर बता रहा हूं, चौवालीस एक सौ दो माइनस सत्ताईस नौ सौ अड़तालीस, सोलह हजार एक सौ चौवन, ए अपना एकदम सही उत्तर होगा। चलिए इसी प्रकार से नेक्स्ट हमारा एक होमवर्क और था, एक होमवर्क और था भाई, ये रहा आठवां प्रश्न। विभाजन के एक प्रश्न में यदि भाजक भाज्य और शेषफल ये है तो भागफल ज्ञात कीजिए। चलिए भाज, भाज्य और शेषफल, ठीक है। विभाजन के एक प्रश्न में यदि भाजक भाज्य, ठीक है, ये सब दिए हुए हैं ना, तो 940 बराबर कितना है भाई, तो भागफल ज्ञात कीजिए, तो इकसठ इंटू में एक्स कर दीजिए, साथ में हमें जोड़ना क्या है 25, तो भाई साहब 940 में से 25 को घटा दीजिए, 915 हो गया, ठीक है। 915 के अंदर इकसठ का भाग दे दीजिए, 915 के अंदर इकसठ का भाग देंगे तो क्या आएगा, 15 आएगा। ए अपना, सॉरी डी अपना एकदम सही उत्तर होगा। चलिए एक नेक्स्ट एक और होमवर्क था, उस होमवर्क का उत्तर बता देता हूं, ठीक है। चलिए तीसरे प्रश्न का एक ये हमारा होमवर्क था, विभाजन के एक प्रश्न में यदि भाजक भागफल और शेषफल ये है तो भाज्य क्या होगा। चलिए भाजक सैतालीस है, भागफल बारह है और शेषफल उनतीस है, ठीक है भाई, सबको जोड़ दीजिए, बारह सात चौरासी, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और आठ छप्पन, इसके अंदर उनतीस को जोड़ दीजिए। चलिए पांच सौ चौसठ प्लस उनतीस क्या होगा बेटा, पांच सौ तिरानवे। चलिए इसी प्रकार से हमारे होमवर्क के सारे क्वेश्चन सॉल्व हुए। अब आपका 35 में से कितना स्कोर आ रहा है वो जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो, ठीक है बेटा। एंड जब भी मैं नेक्स्ट टाइम लाइव आऊं तो सभी सभी के सभी बच्चे पहुंच जाना, ऐप को इंस्टॉल करना, घर बैठे अपनी कोचिंग प्राप्त कीजिए भाई, बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है। अभी इस साल 2023 के लिए हमारे कोर्सेज जल्द से जल्द लॉन्च होने वाले हैं, जहां पर आपको सिक्स का भी कोर्स मिलेगा, नाइन्थ का भी कोर्स मिलेगा, सैनिक के कोर्सेज भी मिलेंगे, ठीक है भाई। एंड यूट्यूब चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो, पास में आए बेल आइकन के ऊपर ऑल प्रेस कर दो, वीडियो को लाइक करके जाना भाई साहब, लाइक के बटन को इतना तोड़ दो तोड़ दो तोड़ दो कि फोड़ दो, ठीक है भाई। एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दो यार, व्हाट्सएप के ऊपर शेयर करने में कुछ आपका खर्चा नहीं आएगा, ठीक है भाई। चलिए अभी सभी बच्चे नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे जय नवोदय जय भारत, ठीक है बेटा, बाय बाय टाटा, मिलेंगे भाई जी, ठीक है भाई। चलो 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 चलो।